जैन साथियों आप सभी का स्वागत है आपका अपना यूटूब चैनल राजधानी फैमली पर आज हम आप लोग को आपके अपने इस जो यूटूब चैनल के हैं एक साथी टीचर जिने आप लोग सब लोग पहचानते हैं हमारे राम परवेश सर जिने की सफलता में लिए आज हम लोग उनसे मिलेंगे और आप सभी को उनसे मिलाने का मेरा एक परपस है कि आप लोग के दिल में तैयारी जो सरकारी जौब के जो हम लोग तैयारी करते हैं उससे आप लोग को मतलब मोटी भेशन मिले है ना तो यारी के दिल में जो है आपका जो है जज़वा बरकरार रहे इसलिए आपको जो है हम आपको उनसे मिलाना चाहते हैं तो रमपरवे सर यहां पर आएंगे और उन्हें हम इस बार बर्दी में ही बुला रहे हैं, है ना, आइए सर, हमारे सर देखिए, रामपरवे सर, जो कि हमेशा हम लोग जिस समय से हमारा या मतलब की राज्धानी फैमिली का निर्मान हुआ है, उस समय से हम लोग साथ में हैं, इस से पहले हम ल नहीं हाँ, खेक है, जहीं दोस्तों, स्वागत है फिर से अपने इस यूट्यूब चैनल राज्धानी फैमिली पर, मैं अपनी सफलता के बारे में यही कहूंगा, मैंने दुहर तेरा में राज्धानी को जोईन किया था, उस समय में पांच दोस्त था, एक धरा, दो धरारा के थे, एक रहरी का रिखम है, तो जिसमें तीन लोग अभी तक सफलता मिल चुकी है, पांच दोस्तों में से हमें, हम लोग पहला बैस थे, टेंद क्लास के, और हमें सफलता मिली है, इसमें हमारे सर का बहुत बला योगदान रहा है, क्योंकि बिना गुरू के कुछ ग्यान मिलीने सकता है, कुछ लोग होते हैं, कहें हैं, बिना गुरू के ग्यान मिल सकता है, हारबर्ग के बदलत, सेल पस्टडी के बदलत मिल सकता है, लेकिन एक गुरू का जो ग्यान देने का तरीका होता है, खुद का जो तरीका होता है, बिलकुर अलग होता है, गुरू जो होत साइब बच्यों की दुमाएं लगिये इसलिए हमाद सफल हुने और सर के बारे में क्या बोले सगर मारे तक निहीं को देख़ें के हमें अपनी मां को देखेंन वही हमारा मूटिवेशनल होता है और मुझे सर्ट दे Џक हम मोिबूक है नरने कि पढ़तेstar निरास होते थे हतास होते थे अपनी परिशाओं में सर को देखते थे कि सर काफी लगतार आज सफलताओं के बाद भी आज हिम्मत नहीं हारे लगतार चलते रहते हैं आप लोग गाना भी सुनेंगे चलो कदम से कदम मिला कर दूर किनारे मत बैठो और आगे आगे बढ़ना है तो हिम्मत हारे मत बैठो बस सर को देखते हैं और ममी को देखते हैं बस उसी से हमारे दिल में आग जलती है और हम आगे बढ़ते ही बढ़ने की कोशिस में लगे रहते हैं और मैं सर को आज जो अपना कैप होता है ब्यार पुलिस का ये केप बहुती सौवाग से बहुती महिनत के वाद हमें मिला है और मैं सर को इसे डिडिकेट करना चाहूँगा वाज़ा छोटा हो रहा है देखिए इसमें जो है हमारे सर सफल हुए लेकिन सर को तो जो खुशी मिली है मिला ही होगा लेकिन उससे भी एक बड़ी खुशी हमें जरूर मिला है क्योंकि हम जिस समय जब टेंथ का बैचा स्टार्ट किये थे हमारे पास मातर चार से पांच स्टूडेंट था और उसमें से आज दो लोग जो की है जोब पाच चुके है तीन लोग जोब पाच चुके है ना तो समझे कि काफी अच्छा उस बैच का यादगार रहेगा कि सबसे पहला बैच हमारा था और काफी यादगार रहा ठीक है तो सर का जो है हमेशा आप लोग को मोटी भेशन दिलाता रहेगा खास कर या वीडियो बनाने का मेरा ही परपस था ठीक है का जाता है रख हाउसला वो मंजर भी आएगा प्यासे के पास चलकर समुंदर भी आएगा ठक कर ना बैट मंजिल के मुसाफिर मंजिल भी मिलेगा और मिलने के बाद उसका मज़ा भी आएगा जैसे मज़ा भी सर को आ रहा है बले ही थोड़ा सा मतलब की और उचा जाने का लक्ष हमेशा दिल में रखे हुए अभी देखे डवल अश्टार का सोच रखे हैं लेकि हाँ यह तो जरूरी है डवल अश्टार का डवल अश्टार मिलने के बाद डीस पी उसके बाद और आगे बनने का हमेशा सब को लच रखना ही चाहिए क्योंकि आप समझते हैं कि अगर आप रुक जाईएगा तो इसका मतलब है कि आप आगे मतलब बढ़ नहीं पाईएगा है इसलिए जहां भी मतलब आप हैं उससे आप आगे अपने अस्तर को बढ़ाने का परियास करेंगे तो सर से भी यही कहेंगे कि अभी यह अंतिम सिड़ी नहीं था आपका अभी तो कहा जाता है कि नापे हैं मुठी बर जमीन अभी नापना पूरा अस्मान बाकी है ठीक है यही बात है कि हिम्मत नहार मेरे यार लड़के लेंगे डबल अश्टार ठीक है जहिन मिलते हैं फि झाल